Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक शॉर्ट्स क्रिएटर हैं, शॉर्ट्स का आपका चैनल है यूट्यूब पे, तो आपके लिए यूट्यूब की तरफ से एक बहुत बड़ा अपडेट आया है शॉर्ट्स मोनेटाइजेशन को लेकर। जैसा कि आपको पता है कि पिछले कुछ दिनों में यूट्यूब पर शॉर्ट्स को लेकर काफ़ी सारे अपडेट्स आपके सामने आए हैं, जिसमें आपको ये भी पता लगा होगा कि अब आप शॉर्ट्स को मोनेटाइज करवा के उससे पैसे कमा सकते हैं। मतलब जैसे लॉन्ग वीडियो पर एड्स चलती हैं उससे आपको अर्निंग होती है, वैसे ही अब शॉर्ट्स वीडियो पे भी एड्स चलेंगे और उससे भी आप कमाई कर पाएंगे। लेकिन आपको ये पता नहीं लग रहा था कि ये कब से शुरू होने वाला है, कब से हमारी शॉर्ट्स पे एड्स चलनी शुरू हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स, आज के इस अपडेट में शॉर्ट्स मोनेटाइजेशन की जो डेट है वो आ गई है और आपको अब पता लग जाएगा। इसको वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको ये क्लियर हो जाएगा कि शॉर्ट्स मोनेटाइजेशन कब से शुरू होने वाला है, कब से आपकी वीडियो पे एड्स चलने लगेंगे और आप उससे कमाई कर सकेंगे। तो वीडियो छोटी सी है पर वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो यूट्यूब का जो ये अपडेट है उसका नोटिफिकेशन आपको yt studio के अंदर मिला होगा। तो मैं yt studio को ओपन कर लेता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं शॉर्ट्स मोनेटाइजेशन के लिए यहाँ पे आपको इस तरीके से एक नोटिफिकेशन सबसे ऊपर दिखाई देगा, जिसमें लिखा हुआ है shorts ads revenue sharing will begin in early February. मतलब फरवरी के शुरू में ही आपका ये शॉर्ट्स अर्न का रिवेन्यू वाला प्रोग्राम जो है वो शुरू हो जाएगा। To enable this and other updates new YouTube partner program terms will be available to accept starting mid January. मतलब जनवरी मतलब 15-16 जनवरी के आसपास ये टर्म्स के लिए आपको ऑप्शन भी मिल जाएगा, इन नई टर्म्स को आपको एक्सेप्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लर्न मोर पे क्लिक करके मैं आपको और डिटेल में अच्छे से इसे समझा देता हूँ। ठीक है, हम लर्न मोर के ऊपर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स ये पेज आपके सामने ओपन हो जाता है। यहाँ पे आप इस अपडेट के बारे में कम्प्लीटली डिटेल में एक एक चीज़ पढ़ सकते हैं। मैं आपको मेन मेन पॉइंट्स बता देता हूँ, वरना वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो यहाँ पे जो नई चीज़ है इसमें वो मैं आपको बता देता हूँ। शॉर्ट्स मोनेटाइजेशन के लिए आपको जो क्राइटेरिया है वो आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो लॉन्ग वीडियो थी उसके लिए तो 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम है, और जो शॉर्ट्स वीडियो है उसके लिए आप 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम भी पूरा कर सकते हैं, या फिर 4000 घंटे की जगह आप 10 मिलियन व्यूज़ पूरे कर सकते हैं public short views in the last 90 days. मतलब पिछले तीन महीने में, पिछले नब्बे दिनों में आपके टेन मिलियन व्यूज़ अगर कंप्लीट हो जाते हैं शॉर्ट्स चैनल के ऊपर तो भी आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा और एक हज़ार सब्सक्राइबर भी अगर हो जाते हैं तो। और चाहे आपकी एक वीडियो पे आए टेन मिलियन या फिर आपकी काफ़ी सारी वीडियोस पे, उनको सबको समअप करके टेन मिलियन होने चाहिए नब्बे दिन के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है इस बॉक्स में रेड आइकन के सामने, keep in mind that any public watch hour from short views in the shorts feed wouldn't count towards the four thousand public watch hour threshold. मतलब आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी आपके शॉर्ट व्यूज शॉर्ट फीड किससे आते हैं वो पब्लिक वॉच आवर में काउंट नहीं होते। मतलब शॉर्ट्स फीड में जब भी आप कोई शॉर्ट वीडियो डालते हैं, मतलब शॉर्ट फीड में जाती है और वहाँ से उस पर मान लीजिए मिलियंस में, लाखों में व्यूज़ आ गए, लेकिन उसके जो व्यूज़ हैं वो आपके पब्लिक वॉच आवर में काउंट नहीं होंगे, तो ये आपको ध्यान रखना है। Earn money on YouTube short shorts, तो यहाँ से अब आप पैसे कमा सकते हैं। वो सारा प्रोग्राम यहाँ पे आप अच्छे से इसे पढ़ सकते हैं। मैं आपको मेन बता देता हूँ कि ये कब से शुरू होगा। Ad revenue with shorts, ad revenue sharing for short begin on February एक दो हज़ार तेईस। There would don't be changes to existing revenue sharing module for long form videos और फैन फंडिंग प्रोडक्ट्स। मतलब आपका जो ये शॉर्ट्स चैनल है, जो आपकी शॉर्ट्स वीडियो हैं, उस पर एड्स चलने लग जाएंगी एक फरवरी 2023 से, और मार्च से आपको पेमेंट मिलने लग जाएगी उसकी, ठीक है, अगर आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा तो। उसके बाद और आप यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसके साथ साथ आपको अर्निंग करने का एक और बहुत ही कमाल का फीचर यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे लिखा हुआ है more ways to earn on shorts, super thanks का एक फीचर आपको मिला है इसमें शॉर्ट्स में। जैसे आपको लॉन्ग वीडियो के नीचे आप देख सकते हैं, मेरी इस वीडियो के नीचे भी आपको सुपर थैंक्स का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, लॉन्ग वीडियो है ये। ऐसे ही शॉर्ट वीडियो पे भी आपको सुपर थैंक्स का ऑप्शन दिखाई देगा, जिससे आप अर्निंग कर सकते हैं। और ये जो आपका ऑप्शन है ये कब शुरू होगा वो भी इसमें लिखा हुआ है। We are making super thanks available on short globally starting दस जनवरी दो हज़ार तेईस। At the same time we will start bringing brands and shorts creators together as the part of YouTube brand connect. मतलब 10 जनवरी 2023 से आपको सुपर थैंक्स का जो ऑप्शन है वो भी अपने चैनल के ऊपर अपनी शॉर्ट्स वीडियो पे देखने को मिल जाएगा। तो ये वो कंप्लीट अपडेट, आप इसको और डिटेल में यहाँ पे पढ़ सकते हैं। मैंने मेन मेन चीज़ें आपको बता दी है। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी है शॉर्ट्स क्रिएटर्स के लिए, अब वो भी एड्स के थ्रू पैसा कमा पाएंगे।
तो फ्रेंड्स, मैंने आपको शॉर्ट्स मोनेटाइजेशन के इस नए अपडेट के बारे में बता दिया है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.